हेलो गुड मॉर्निंग गाइस, आपका class 10th का polynomial का नया वीडियो आ चुका है। ये चैप्टर ऑलरेडी आप लोग पहले पढ़ चुके हैं class 9th में, ये कोई नया चैप्टर नहीं है। class 9th में ऑलरेडी आप लोग ये चैप्टर पढ़ चुके हैं, आप इसके कॉन्सेप्ट के बारे में ऑलरेडी पहले से जानते होंगे। class 10th में इसको फिर से दोबारा polynomials को पढ़ना है, लेकिन इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। इसके रूट्स के बारे में, इसके और भी बहुत सारी चीज़ के बारे में अलग-अलग पढ़ना है। तो इसको हम लोग बिना देर किए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आज का जो क्लासेस रहेगा वो बेसिक कॉन्सेप्ट से रिलेटेड रहेगा। polynomial में जितने भी कॉन्सेप्ट हैं या जो जो बेसिक टर्म या बेसिक चीज़ आते हैं उसको आज हम लोग डील करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट वीडियो से हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़ है कि हमने ये जो नोट्स आपको तैयार किया है, ये जो नोट्स है, ये नोट्स काफ़ी सिलेक्टेड नोट्स है। इस नोट्स को अगर आप पूरी तरीके से पढ़ जाइएगा तो आपके एक भी क्वेश्चन polynomial के बाहर से नहीं आएंगे, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन इतने दिए हैं, इन सारे क्वेश्चन को अगर आप अटेम्प्ट कर लेते हैं तो एक भी क्वेश्चन आपका मिस नहीं होगा आपके बोर्ड के क्वेश्चन से, ठीक है। हमने ये जो नोट्स बनाया है वो काफ़ी मेहनत करके जितने भी जो सिलेक्टेड बुक है, चाहे वो आर डी शर्मा हो, आर एस अग्रवाल हो, NCERT हो, NCERT का एग्जाम्पलर हो, या फिर ओसवाल हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो, साथ साथ पियर्सन की बुक हो, इन सभी बुक्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं, उन्हीं सिलेक्टेड क्वेश्चन को हम यहाँ पर इस पूरे नोट्स में आपके लेकर के आए हैं, ठीक है। ये जितने भी नोट्स हैं आपके, इन सारे नोट्स में आपको एक जगह आपको यहाँ पर ला करके दे दी हैं और इसी का आपका वीडियो यहीं बन-, बनेगा, इसी से आपको क्लास लेंगे। और अगर आपको नोट्स या पीडीएफ कुछ भी चाहिए तो आप हमसे मांग सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बिना देर के हम लोग स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक्स को। आपका polynomial चैप्टर है। polynomial में पहले बेसिक कॉन्सेप्ट हम लोग जानेंगे, इसके जो टर्म्स होते हैं उस टर्म से रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट है उसको हम लोग पढ़ेंगे, उसके बाद तो हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो नाइन्थ का ही रहेगा। नाइन्थ में ऑलरेडी आप पहले पढ़ चुके हैं तो नाइन्थ का ही कॉन्सेप्ट इसमें रहेगा, ठीक है। तो कुछ कुछ इस उसको रिकैप करते हैं, फिर से इसको जानते हैं हम लोग class 10 में। polynomial देखिए, polynomial होता क्या है? polynomial का मतलब होता है, polynomial को दो पार्ट में बांटा गया है, पॉली और नोमियल्स। polynomial, पॉली का मतलब होता है मेनी और नोमियल्स का मतलब होता है टर्म, ठीक है। पॉली का मतलब होता है मेनी और नोमियल्स का मतलब होता है टर्म। मतलब अगर किसी इक्वेशन में ढेर सारे टर्म्स हैं तो उनको मिलाकर के एक साथ polynomial कहा जाता है। अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे भी कि polynomial को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, दो कैटेगरी में बांटा गया है। पहला on the basis of term जो हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे, और दूसरा on the basis of degree जो हम लोग नेक्स्ट में पढ़ेंगे, ठीक है। तो polynomial को दो अलग-अलग टाइप्स में बांटा गया है, एक टर्म के बेसिस पर और एक डिग्री के बेसिस पर। टर्म क्या होता है, डिग्री क्या होता है, एक एक करके हम लोग आगे जानेंगे, ठीक है। पहले ये जानिए कि जैसे एक इक्वेशन आप जो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, A x square plus B x plus C, ये जो इक्वेशन है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ये एक आपका इक्वेशन बनता है, ठीक है। बट ये इक्वेशन नहीं कहलाएगा, याद रखिएगा दो चीज़ होता है, एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन होता है और एक अलजेब्रिक इक्वेशन होता है। तो जब आप जनरल फॉर्म में a x square plus b x plus c अगर आप लिखते हैं नॉर्मल, तो वो आपका अलजेब्रिक एक्सप्रेशन होता है। लेकिन जैसे ही a x square plus b x plus c को ज़ीरो के इक्वल कर देंगे, मतलब इक्वल टू ज़ीरो कर दीजिएगा, तो वो आपका अलजेब्रिक इक्वेशन बन जाता है। तो यहाँ पर हमने यही दो चीज़ को समझाने की कोशिश किया है कि a x square plus b x plus c अगर सिर्फ दिए है, इक्वल टू ज़ीरो नहीं दिए है, तो ये आपका अलजेब्रिक एक्सप्रेशन होगा, ठीक है। कुछ भी इक्वेशन आपको दे लेकिन इक्वल टू ज़ीरो अगर आपको नहीं दे रहा है तो वो एक्सप्रेशन कहलाएगा, ठीक है। A x square plus b x plus c है या a x cube b x square plus c x plus d दिए है, इस तरीके से कुछ भी आपको लिख करके दी तो ये आपका अलजेब्रिक एक्सप्रेशन होगा। लेकिन इन्हीं एक्सप्रेशन को जब ज़ीरो के इक्वल कर देंगे तो वो क्या हो जाएगा, अलजेब्रिक इक्वेशन बन जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ समझ में आ गया, डिफरेंस समझ में आ गया कि अलजेब्रिक एक्सप्रेशन किसको कहते हैं और अलजेब्रिक इक्वेशन किसको कहते हैं। बहुत लोगों को इसमें डाउट रहता है, तो ये आज डाउट आप लोगों का क्लियर हो गया होगा। चलिए अब आगे अब हम लोग देखते हैं कि polynomial जो भी हैं तो कैसे हम समझेंगे कि कौन polynomial है और कौन polynomial नहीं है। तो उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट कंडीशन है जो यहाँ पर हमने नोट में करके लिखा है, उसको याद रखिएगा। For any algebraic expression to be a polynomial, कोई भी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन जो आपको दिया हुआ है उसको polynomial होने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है जो होना ज़रूरी है, कुछ इंपॉर्टेंट केस है। अगर वो चीज़ उसमें होगा तभी आप इस एक्सप्रेशन को polynomial बोल सकते हैं, वरना वो polynomial नहीं होगा। कैसे? पहला क्या है, तो पहला आपका है यहाँ पर कि the exponent of variable should be always a whole number. इससे कहने का मतलब क्या हुआ कि जो ये अलजेब्रिक एक्सप्रेशन आपका दिया हुआ है तो इस एक्सप्रेशन में जो भी एक्सपोनेंट होंगे, जो भी पावर होंगे, जैसे यहाँ पर जो टू दिया हुआ है, तो जो भी एक्सपोनेंट या जो भी पावर इसका होगा वो हमेशा होल नंबर होना चाहिए, ठीक है। मतलब वो फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए, वो पावर जो है वो एक्सपोनेंट है वो सिर्फ और सिर्फ होल नंबर होना चाहिए, one two three four five six seven eight कुछ भी होना चाहिए, ठीक है, लेकिन होल नंबर में होना चाहिए। दूसरा, there should be no variable in the denominator, denominator में वेरिएबल नहीं होनी चाहिए। अगर डिनोमिनेटर एक ऐसा हमने आपको एक्सप्रेशन दे दिया अलजेब्रिक एक्सप्रेशन जिसमें डिनोमिनेटर में वेरिएबल दिया हुआ है और हम आपसे पूछते हैं कि क्या ये polynomial होगा कि नहीं होगा, तो वो आपका polynomial नहीं कहलाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा तीन केस आपको याद रखना है। पहला कि एक्सपोनेंट होल नंबर में होना चाहिए। होल नंबर का मतलब कि आपको सिर्फ two three four five one से लेकर के आपको कुछ भी होना चाहिए, लेकिन वो फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए पावर, ठीक है।
दूसरा, पावर ये डिनोमिनेटर में आपके वेरिएबल नहीं होने चाहिए, ठीक है, डिनोमिनेटर में वेरिएबल नहीं होना चाहिए। और तीसरा क्या है, तीसरा है कि पावर आपका निगेटिव नहीं होना चाहिए, पावर निगेटिव पावर नहीं होना चाहिए। अगर निगेटिव पावर होगा तो वो आपका क्या हो जाएगा, polynomial नहीं कहलाएगा। तो किसी भी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को polynomial होने के लिए तीन केस देखना ज़रूरी है। पहला क्या ज़रूरी है कि पावर होल नंबर हो। दूसरा ज़रूरी है कि डिनोमिनेटर में आपका वेरिएबल नहीं होना चाहिए, मतलब जैसे यहाँ पर दिया हुआ है, ये जो डिनोमिनेटर में जो x दिया हुआ है और अब आपसे पूछा है कि two by x minus two क्या ये polynomial होगा, तो आप सीधे कहिएगा नहीं। क्यों? क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में क्या है, वेरिएबल है, ठीक है, x है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, polynomial नहीं होगा। और तीसरा क्या है कि पावर निगेटिव नहीं होना चाहिए, पावर अगर निगेटिव है तो भी आपका क्या होगा, polynomial वो नहीं कहलाएगा। क्लियर है? चलिए, तो अब आपको समझ में आ गया ना कि कौन से एक्सप्रेशन को हम polynomial कह सकते हैं और किसको polynomial नहीं कह सकते हैं। चलिए कुछ क्वेश्चन देखते हैं, लेकिन इसे जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि हमने जो ये एक इक्वेशन लिखा है x square plus b x plus c जो लिखा है, इसमें आपको जो x जो होता है, ये जो x दिया हुआ है, इस x को हम लोग क्या कहते हैं, ये x आपका वेरिएबल होता है, ठीक है। ये x हो या y हो, ये क्या कहलाएंगे, ये वेरिएबल कहलाएंगे, ठीक है। और यहाँ जो a आपको दिखाई दे रहा है, a और b, इसको क्या कहेंगे, तो इसको हम लोग कॉफिशिएंट कहते हैं, याद रखिएगा, C O E double F I C I E N T, coefficient. Coefficient किसको कहते हैं, मतलब वेरिएबल के साथ जो भी नंबर हो, वेरिएबल के साथ ये a और b क्या होता है, नंबर होता है, तो वेरिएबल के साथ जो भी नंबर हो उस नंबर को हम लोग कॉफिशिएंट कहते हैं। जैसे मान लेते हैं टू एक्स स्क्वायर आपका दिया है, ठीक है, plus five x plus six equal to zero हमने लिखा। तो ये क्या है, ये एक अलजेब्रिक इक्वेशन है, ठीक है। तो इस अलजेब्रिक इक्वेशन में आपसे वेरिएबल पूछा है कि वेरिएबल कौन कौन है, तो एक ये, ये एक्स और एक्स, ये दोनों आपके क्या है, वेरिएबल है। इधर एक्स स्क्वायर है, इधर एक्स है, तो यहाँ पर कौन, कितने वेरिएबल है, तो एक वेरिएबल है। इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, quadratic equation in one variable. One variable क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल वेरिएबल एक्स दे रहा है। लेकिन अदर अगर इधर एक्स और इधर वाई रहता तो ये क्या हो जाता, टू वेरिएबल हो जाता। जैसे आप लोग पढ़ते हैं linear equation in one variable, linear equation in two variable पढ़ते हैं ना, तो लीनियर का मतलब पावर होता है और एक टू वेरिएबल का मतलब कि यहाँ पर दो अलग अलग वेरिएबल होंगे, एक्स इधर होगा इधर वाई होगा। Linear equation in one variable का मतलब कि इधर लीनियर मतलब पावर वन होगा और वेरिएबल कितने हैं, तो वेरिएबल एक ही होंगे एक्स। लेकिन हमने यहाँ क्या दिया, यहाँ हमने पावर टू दिया है। पावर टू का मतलब क्या हुआ कि quadratic equation in one variable होगा ये, ठीक है। तो इसमें आपको x क्या कहलाएगा, x वेरिएबल कहलाएगा और कॉफिशिएंट कौन होंगे? तो कॉफिशिएंट टू और फाइव कॉफिशिएंट कहलाएंगे, ठीक है। हम आपसे इस क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट बताओ, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या होगा? तो एक्स स्क्वायर के साथ जो भी नंबर होते हैं वही उसके कोफिशिएंट कहलाते हैं, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर के साथ कौन सा नंबर यहाँ मल्टीप्लाई में टू है, तो टू इसका कोफिशिएंट हो जाएगा। हमने पूछा एक्स का कोफिशिएंट बताओ, एक्स का कोफिशिएंट क्या होगा? तो एक्स के साथ यहाँ बगल में कौन सा नंबर है? फाइव है, तो फाइव इसका कोफिशिएंट हो जाएगा, ठीक है। अब हम बोल रहे हैं कि सिक्स का कोफिशिएंट क्या होगा, तो आप बोलोगे सिक्स का कोफिशिएंट नहीं होता है। क्यों? क्योंकि सिक्स एक कांस्टेंट नंबर है, ठीक है। ये a x square plus b x plus c में सी क्या होता है? कांस्टेंट होता है। ये जो सिक्स है ये कांस्टेंट होते हैं, और जो कोफिशिएंट होता है वो सिर्फ वेरिएबल का ही होता है, वेरिएबल के कोफिशिएंट होते हैं, कांस्टेंट नंबर के कोफिशिएंट नहीं होते हैं, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट टू हो जाएगा, एक्स का कोफिशिएंट फाइव हो जाएगा, और सिक्स एक खुद कांस्टेंट नंबर है तो इसका कोई कोफिशिएंट नहीं होता है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया ना, ये वेरिएबल किसको कहेंगे, कोफिशिएंट किसको कहेंगे, कांस्टेंट नंबर कौन सा होता है, ये यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत? चलिए अब आप ये भी समझ गए कि polynomial को पहचानना होगा कि कौन polynomial है कौन नहीं है, तो वो भी हम आपको बता चुके हैं। तीन केस आपको याद रखना। पहला है कि जो पावर होनी चाहिए, एक्सपोनेंट जो यहाँ दिया हुआ है वो पावर क्या होना चाहिए, होल नंबर में होना चाहिए। दूसरा, डिनोमिनेटर में आपका कभी भी वेरिएबल नहीं होना चाहिए, ठीक है, एक्स वाई जेड ये नहीं होना चाहिए डिनोमिनेटर में। और तीसरा क्या है कि तीसरा आपका पावर निगेटिव नहीं होना चाहिए, minus two, minus three, minus four ये सब नहीं होने चाहिए, ठीक है। चलिए तो अब हम आज जब आप ये जान चुके हैं ये चीज़ को, तो अब आप यहाँ पर कुछ क्वेश्चन पूछ रहे हैं वो आप बताइए। पहला number question, two by x minus two, क्या ये polynomial है या नहीं है? कमेंट में आप लिख करके हमें बताएंगे। Two by x minus two ये polynomial कहलाएगा कि नहीं कहलाएगा? तो नहीं कहलाएगा। क्यों? क्योंकि इसके वेरिएबल जो है, इस डिनोमिनेटर में इसका वेरिएबल आ जा रहा, और हमने अभी पढ़ा है कि वैसे एक्सप्रेशन जिसके डिनोमिनेटर में वेरिएबल हो वो polynomial नहीं कहलाते हैं, ठीक है। तो two by x minus two ये polynomial नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में क्या है, वेरिएबल है। और हमने क्या कहा कि there should be no variable in the denominator, denominator में वेरिएबल नहीं होना चाहिए। वेरिएबल किसको कहेंगे? X Y Z, A B C, P Q R, A से लेके जेड तक जो हम नंबर लेते हैं, जो कांस्टेंट टर्म लेते हैं, वो क्या कहलाता है? वेरिएबल कहलाता है, ठीक है। चलिए सेकंड नंबर देखिए, सेकंड क्या होगा? रूट एक्स है, तो क्या रूट एक्स polynomial कहलाएगा या नहीं कहलाएगा? आप लोग बताइए, होगा कि नहीं होगा? तो रूट एक्स polynomial नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि रूट एक्स को आप देखिए, रूट एक्स को आप ऐसे लिखते हैं, एक्स का पावर वन बाई टू। आप लोग टेंथ क्लास में आ गए हैं तो ये चीज़ जानते होंगे कि एक्स में से जब रूट हटाते हैं तो ऊपर पावर वन बाई टू आ जाता है, ठीक है। अगर एक्स का क्यूब रूट हटाइएगा तो ऊपर पावर वन बाई थ्री आ जाएगा, और एक्स का फोर रूट हटाइएगा तो ऊपर पावर वन बाई फोर आ जाएगा।
और ऊपर से पावर को जब वन बाई टू पावर को हटाइएगा तो एक्स के साथ रूट आ जाता है, समझ में आ रहा? तो रूट एक्स को हम और किस फॉर्म में लिख सकते हैं, एक्स का पावर वन बाई टू। और आपको मालूम है कि किसी भी वेरिएबल का पावर फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए polynomial के लिए, ठीक है। हमने अभी आपको बताया है एक पॉइंट कि जो polynomial का वेरिएबल का जो एक्सपोनेंट होगा, पावर होगा, वो ऑलवेज होल नंबर होगा, वो एक फ्रैक्शन में नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ रूट एक्स में क्या आ रहा है, रूट एक्स का एक का मतलब क्या हुआ, एक्स का power one by two, power exponent किस में आ गया, फ्रैक्शन में आ गया, तो ये भी आपका क्या होगा, polynomial नहीं होगा, ठीक है। चलिए second case, three x y का पावर माइनस टू है, तो यहाँ भी आप ये देख करके पहचान जाएंगे कि ये भी polynomial नहीं होगा। क्यों नहीं होगा ये polynomial, क्योंकि हमने अभी आपको बताया है कि पावर निगेटिव भी नहीं होनी चाहिए, पावर पॉजिटिव होना चाहिए, होल नंबर होना चाहिए। तो यहाँ पावर क्या आ रहा है, निगेटिव आ रहा है, थ्री एक्स वाई का पावर माइनस टू, तो माइनस टू पावर निगेटिव आ गया, पावर निगेटिव है तो इसीलिए आपका क्या होगा, ये polynomial नहीं कहलाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए, क्या ये polynomial है कि नहीं, आप लोग जल्दी से बताइए। Minus six y square minus nine x by seven, क्या ये polynomial होगा कि नहीं होगा? होगा, ठीक है, ये polynomial होगा। क्यों होगा? क्योंकि सारा कंडीशन ये फॉलो कर रहा है। देखिए इसके एक्सपोनेंट भी, y का एक्सपोनेंट क्या है, होल नंबर है, आ, ये एक्सपोनेंट भी निगेटिव नहीं है, पॉजिटिव होल नंबर है, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, polynomial होगा। माइनस सिक्स वाई स्क्वायर और minus nine x by seven, तो नाइन एक्स बाई सेवन में भी देखिए डिनोमिनेटर में भी आपका वेरिएबल नहीं है, ठीक है, और नाइन एक्स में एक्स का पावर क्या है, कुछ नहीं है, मतलब वन है, ठीक है। तो इसके सारे टर्म को ये फॉलो कर रहा है, तो इसीलिए ये क्या हो जाएगा, polynomial होगा, ठीक है। इसका पावर निगेटिव भी नहीं है, डिनोमिनेटर में वेरिएबल भी नहीं है, पावर इसका फ्रैक्शन भी नहीं है, तो इसीलिए क्या हो जाएंगे, ये polynomial कहलाएंगे। ये तीनों जो है वो polynomial नहीं होंगे। ये आपके क्वेश्चन में आता है कि आप इसमें पता कीजिए कि क्या ये polynomial है या नहीं है। NCERT के पहले एक्सरसाइज के पहले ही क्वेश्चन में आपको ये दिया हुआ है पहचानने के लिए कि पहचानिए कि कौन polynomial है कौन नहीं है, ठीक है। तो इसको पहचानने के लिए आप यही तीनों केस याद रखिएगा, एक्सपोनेंट होल नंबर, आपका डिनोमिनेटर में वेरिएबल नहीं हो और पावर जो है वो निगेटिव नहीं होना चाहिए, ठीक। चलिए जब यहाँ तक आपका क्लियर हो गया तो अब हम लोग आते हैं polynomial के टाइप्स जानते हैं कि polynomial के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। तो टर्म के बेसिस पर polynomial के तीन चार टाइप्स होते हैं, ठीक है। अब रही बात टर्म क्या होता है, तो जैसे यहाँ देखिए हमने यहाँ क्या लिखा, a x square plus b x plus c equal to zero लिखा ना, है ना। तो यहाँ पर ए एक्स स्क्वायर ये एक टर्म कहलाएगा, बी एक्स जो है ये दूसरा टर्म कहलाएगा, सी जो है कांस्टेंट नंबर ये तीसरा टर्म कहलाएगा। मतलब हर बीच में जहां पर भी साइन आ रहा प्लस और माइनस, इसके पहले जो भी नंबर होगा वेरिएबल और कांस्टेंट, कांस्टेंट के साथ, तो वो क्या कहलाएगा, टर्म कहलाएगा। ठीक है, तो इसमें टोटल कितने टर्म है? अगर a x square plus b x plus c equal to zero में अगर हम आपसे पूछें कि इस इक्वेशन में टोटल कितने टर्म है, तो आप बोलिएगा इसमें टोटल तीन टर्म है। एक टर्म ए एक्स स्क्वायर हो गया, दूसरा बी एक्स हो गया और तीसरा आपका सी हो गया। ठीक है, तो इसको हम लोग एक एक टर्म बोलते हैं। तो टर्म के बेसिस पर polynomial को तीन पार्ट में बांटा गया है। पहला है मोनोमियल, दूसरा है बाइनोमियल और तीसरा है ट्राइनोमियल। ठीक है, तो मोनोमियल किसको कहेंगे? तो नाम से ही आपको पता चल रहा है, नाम से ही आपको पता चल रहा है कि जिसमें एक टर्म होंगे, मोनो मतलब वन, बायो बाइनो मतलब टू, ट्राइनो मतलब थ्री होता है। ठीक है, तो जिसमें एक टर्म होंगे वो मोनोमियल, जिसमें दो टर्म होंगे उसको बाइनोमियल, और जिसमें तीन टर्म होंगे उसको ट्राइनोमियल। जैसे यहाँ पर इसमें तीन टर्म था, ये ट्राइनोमियल हो जाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए एग्जाम्पल दिया हुआ है, जैसे हमने खाली एक फाइव एक्स लिखा, फाइव एक्स भी तो एक polynomial में आता है, एक इक्वेशन है ये। तो फाइव एक्स क्या है? तो फाइव एक्स मोनोमियल में आएगा। क्यों? क्योंकि इसमें सिक्स सिंगल टर्म है। हम ऐसा भी तो लिख सकते हैं कि फाइव एक्स बराबर जीरो, ये भी तो एक इक्वेशन बन गया आपका। तो ये कौन सा टर्म का, कौन सा polynomial कहलाएगा? तो ये मोनोमियल कहलाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें सिर्फ एक टर्म है। ठीक है, दूसरा क्या है? बाइनोमियल, जिसमें दो टर्म होते हैं। जैसे यहाँ देखिए फोर एक्स प्लस फाइव, ये एक एग्जाम्पल हो गया। फोर एक्स प्लस फाइव में आपके दो टर्म है, एक फोर एक्स और दूसरा फाइव। दूसरा एग्जाम्पल देखिए two y square plus nine, ये भी तो बाइनोमियल है, दो टर्म है ना, एक हो गया टू वाई स्क्वायर और एक हो गया नाइन। ठीक है, मतलब दो टर्म है तो ये बाइनोमियल हो जाएंगे। ट्राइनोमियल में देखिए, ट्राइनोमियल में क्या है? तो four x square plus three x plus five, इसमें तीन टर्म है, एक हो गया फोर एक्स स्क्वायर, एक हो गया थ्री एक्स और एक हो गया फाइव। तो तीन टर्म है तो इसलिए क्या हो जाएगा? ट्राइनोमियल हो जाएगा। क्लियर है? तो मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल समझ में आ गया। और तीन टर्म है तो ट्राइनोमियल। एक और होता है चार टर्म वाला, जिस इक्वेशन में चार टर्म होते हैं, तीन टर्म के अलावा चार टर्म होंगे तो वो क्वाड्रिनोमियल कहलाएगा। क्वाड्रिनोमियल क्या कहलाएगा? क्वाड माने चार होता है तो क्वाड्रिनोमियल कहलाएगा। और अगर चार से ज़्यादा टर्म होंगे तब वो क्या होगा? तो चार से ज़्यादा जब टर्म होंगे तो उन सबको हम लोग polynomial कहेंगे। ठीक है, चार से ज़्यादा अगर टर्म आता है, जैसे पाँच टर्म आ गया, छः टर्म आ गया, सात टर्म आ गया, जितना भी टर्म आए, तो अब उसको हम लोग क्या कहेंगे? polynomial. मतलब एक से लेके चार तक के ही टर्म वाले इक्वेशन को हम लोग ने खास नाम दिया गया है। एक टर्म को हम लोग मोनोमियल बोला, दो टर्म होंगे तो बाइनोमियल, तीन होंगे तो ट्राइनोमियल, चार होंगे तो क्वाड्रिनोमियल। ठीक है, और चार से ज़्यादा होंगे तो उनको सीधे polynomial बोल दिया गया है। क्लियर है? तो टर्म के बेसिस पर आप लोग पहचान जाओगे कि कौन मोनोमियल है, कौन बाइनोमियल है, कौन ट्राइनोमियल है।
यहाँ तक क्लियर है? चलिए तो अब हम लोग आते हैं आगे। हम लोग टर्म के बेसिस पर जान गए हैं कि polynomial कितने टाइप्स के होते हैं। अब आते हैं डिग्री ऑफ polynomial जाना जाए और डिग्री के बेसिस पर polynomial के कितने टाइप्स होते हैं उनको देखा जाएगा। ठीक है, चलिए तो यहाँ तक समझ में आया ना, यहाँ तक सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। तो अब हम लोग आगे आते हैं, डिग्री के बेसिस पर polynomial के कितने, कितने टर्म होंगे। तो पहले तो डिग्री देखा जाए कि polynomial की डिग्री होती क्या है, डिग्री किसको कहते हैं। तो याद रखिएगा कि कोई भी अगर कोई भी इक्वेशन अगर आपको दिया गया है तो उस इक्वेशन में जो सबसे हाईएस्ट पावर होता है ना, जो सबसे हाईएस्ट पावर होता है उसी हाईएस्ट पावर को डिग्री ऑफ polynomial कहा जाता है। ठीक है, जैसे इसको यहाँ समझिए, हमने आपको दे दिया फाइव का, फाइव एक्स का power four plus two x square plus three x का पावर थ्री प्लस वन, हमने ये वाला एक आपको इक्वेशन दे दिया। ठीक है, और इस इक्वेशन में आपसे पूछा है कि बताइए इसकी डिग्री क्या होगी। तो हमने क्या कहा कि जो हाईएस्ट पावर, उस polynomial का जो सबसे हाईएस्ट पावर होता है वही डिग्री कहलाता है। तो इसका हाईएस्ट पावर कौन सा है? इसका हाईएस्ट पावर, पावर कौन कौन है? चार है, दो है और तीन है। देखिए ये तीन है, ये दो है, ये चार है। तो जो हाईएस्ट पावर होगा वही क्या होगी, इसकी डिग्री हो जाएगी। ठीक है, तो हाईएस्ट पावर इसका क्या है, फाइव एक्स का पावर फोर, तो फोर इसका हाईएस्ट पावर है, तो इसकी डिग्री कितनी होगी, तो इसकी डिग्री चार होगी। समझ में आया? यहाँ देखिए हमने लिखा भी है कि highest power of x in polynomial p x is known as degree of a polynomial. मतलब polynomial पी एक्स में जो एक्स का सबसे हाईएस्ट पावर होगा ना, एक्स का सबसे हाईएस्ट पावर वही आपका डिग्री कहलाता है। क्लियर है यहाँ तक, समझ में आया? पावर कुछ एक इक्वेशन में पावर कई ठो हो सकते हैं, चार पाँच छः सात, यहाँ चार दिया, यहाँ दो दिया, यहाँ तीन दिया, तो सारे पावर में से बस आपको देखना है कि हाईएस्ट पावर कौन है, तो जो हाईएस्ट पावर होगा वही आपका डिग्री हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर? कोई दिक्कत किसी को नहीं। अब हम लोग आते हैं डिग्री ऑफ polynomial, मतलब डिग्री के बेसिस पर polynomial को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है तो वो हम देखेंगे। ठीक है, तो देखिए types of polynomial on the basis of degree. तो डिग्री के बेसिस पर polynomial को कई अलग-अलग टाइप्स में डिवाइड किया गया। पहला है कांस्टेंट polynomial, दूसरा लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक, बाइक्वाड्रेटिक, उसके बाद जीरो। ठीक है, तो पहले हम लोग अभी कांस्टेंट को अभी रहने देते हैं और जीरो को रहने देते हैं। पहले हम लोग लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक और बाइक्वाड्रेटिक देखते हैं। ठीक है, अच्छा लीनियर polynomial किसको कहेंगे? तो लीनियर नाम से पता चल रहा है, लीनियर का मतलब क्या होता है? वन होता है। लीनियर मतलब क्या होता है? वन होता है। तो लीनियर polynomial किसको कहेंगे? तो वैसे polynomial जिसकी डिग्री वन हो, जिसकी डिग्री वन हो, डिग्री मतलब जिसका हाईएस्ट पावर वन हो। ठीक है, वैसे polynomial जिसका हाईएस्ट पावर हाई डिग्री कितना आ रहा है, डिग्री कितना आ रहा है, वन आ रहा, तो वैसे polynomial को हम लोग लीनियर polynomial कहते हैं। जैसे एग्जांपल में टू एक्स प्लस वन, ये किसका एग्जाम्पल होगा? लीनियर polynomial का। क्यों होगा? क्योंकि देखिए इसका हाईएस्ट पावर एक्स का कितना है, तो एक्स के ऊपर कोई पावर नहीं है, मतलब वन छिपा हुआ है। जब किसी वेरिएबल के ऊपर कोई पावर नहीं होता है तो इसका मतलब है कि पावर कितना है, वन है, क्योंकि वन को तो हम लोग लिखते नहीं है, वन छिपा हुआ रहता है, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? लीनियर polynomial. जैसे हमने लिख दिया four x plus five y equal to zero, ये कौन सा polynomial कहलाएगा? लीनियर polynomial. लेकिन इसमें वेरिएबल कितने हैं? दो अलग अलग वेरिएबल है, तो इसी को हम लोग कहेंगे linear equation in two variable. ये four x plus five y equal to zero, equal to zero कर दिया मतलब वो इक्वेशन बन गया, पहले ही आपको बताया, ठीक है। तो अब पावर कितना है, डिग्री कितनी है, वन है, डिग्री वन है तो इसका मतलब ये क्या हो गया? लीनियर। और दो वेरिएबल है तो इसलिए क्या हो गया? Linear equation in two variable, ठीक है, जो आप लोग को आगे पढ़ना भी है। तो समझ में आ गया ना कि लीनियर polynomial किसको कहेंगे? जिसका पावर वन हो, जिसकी डिग्री वन हो। अब आइए क्वाड्रेटिक polynomial. तो क्वाड्रेटिक polynomial किसको कहेंगे? तो वैसा polynomial जिसके डिग्री टू हो, जिसकी डिग्री टू है, डिग्री टू का मतलब जिसका हाईएस्ट पावर टू हो, मतलब उस पूरे polynomial में सबसे हाईएस्ट पावर जो टू है तो उसी polynomial को हम लोग क्वाड्रेटिक polynomial कहते हैं। क्लियर है? क्वाड्रेटिक मतलब टू होगा और बाई क्वाड्रेटिक मतलब चार होता है। तो लीनियर polynomial जिसके डिग्री वन हो, क्वाड्रेटिक polynomial जिसके डिग्री टू हो, क्यूबिक polynomial किसको कहेंगे? तो जिसके डिग्री तीन हो। डिग्री तीन का मतलब कि वैसे polynomial जिसका हाईएस्ट पावर थ्री दिया हुआ हो वो उसका डिग्री क्या हो जाएगा? तीन। जो जिसकी डिग्री तीन होगी वो क्यूबिक polynomial कहलाएगा। यहाँ तक क्लियर? और बाई क्वाड्रेटिक किसको कहेंगे? तो वैसा polynomial जिसका हाईएस्ट पावर कितना हो? फोर हो। देखिए यहाँ जिसका जिसका हाईएस्ट पावर कितना हो? फोर हो, मतलब जिसकी डिग्री कितनी हो? फोर हो, तो वो हो जाएगा मेरा बाई क्वाड्रेटिक। तो डिग्री के बेसिस पर आप polynomial समझ गए कौन कौन होंगे। तो पहला देखिए लीनियर polynomial मतलब डिग्री वन, क्वाड्रेटिक polynomial मतलब डिग्री टू, क्यूबिक polynomial मतलब डिग्री थ्री, ठीक है, बाई क्वाड्रेटिक polynomial मतलब डिग्री फोर, ठीक है। और बाई क्वाड्रेटिक मतलब जिसकी डिग्री हाईएस्ट डिग्री कितनी हो? फोर हो। अब जिसकी डिग्री फाइव हो उसको क्या कहेंगे, जिसकी डिग्री सिक्स हो उसको क्या कहेंगे? तो उसको हम लोग नॉर्मल polynomial में ही जानते हैं, ठीक है। मतलब सिर्फ स्पेशल नाम जो दिया गया वो लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक और bi quadratic, maximum highest four power तक नाम दिया गया है। फोर पावर से ज़्यादा अगर किसी का होगा पावर, पाँच हो, छः हो, सात हो, तो उसको नॉर्मल polynomial ही कहा जाएगा, ठीक है। तो समझ में आ गया ना। तो हम लोग को जो अभी पढ़ना है इस चैप्टर में वो क्वाड्रेटिक polynomial के बारे में डिटेल में पढ़ना है, मतलब क्वाड्रेटिक के बारे में पढ़ना है। क्यूबिक polynomial पहले के class 10 में पढ़ना था बस, बट इस चैप्टर में मतलब इस सेशन में जो class 10 का जो नया सेशन अभी जो स्टार्ट हुआ है इसमें से NCERT में से क्यूबिक वाले क्वेश्चन को हटा दिया गया है CBSE board की तरफ से। मतलब इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ क्वाड्रेटिक polynomial के ही बारे में पढ़ना है, क्लियर है? डिटेल में। लीनियर के बारे में तो आप लोग ऑलरेडी नाइन्थ में पढ़ चुके हैं, इसमें आप लोग को क्वाड्रेटिक में पढ़ना है, क्वाड्रेटिक के बारे में पढ़ना है। पहले वाले टेंथ में आप लोग को क्वाड्रेटिक और क्यूबिक दोनों पढ़ना था, लेकिन अब आपको खाली क्वाड्रेटिक पढ़ना है। आप लोग का काम और आसान हो गया, ठीक है। बाई क्वाड्रेटिक तो अभी आपको पढ़ना ही नहीं, ठीक है। चलिए, तो ये सब तो हो गया। अब दो हम लोग का बच गया था, एक कांस्टेंट polynomial, एक जीरो polynomial. आइए पहले देखते हैं कांस्टेंट polynomial किसको कहेंगे। तो वैसा polynomial जो खाली नंबर हो, हम ऐसा भी तो कर सकते हैं टू इक्वल टू जीरो, तो क्या ये इक्वेशन नहीं कहलाएगा? कहलाएगा ना, इसको भी तो हम लोग टू इक्वल टू जीरो कर सकते हैं। तो टू मेरा क्या है, ये टू यहाँ क्या है, कांस्टेंट है, तो इसलिए हम लोग टू कांस्टेंट है, तो इसलिए इसको हम लोग कांस्टेंट polynomial कहते हैं। देखिए कांस्टेंट टू को हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू को हम लोग ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, टू एक्स का पावर जीरो इक्वल टू जीरो। क्या ये अब इक्वेशन बन गया? अब तो आप मान लीजिए यहाँ आपको इक्वेशन डाउट हो रहा था, तो क्या ये इक्वेशन अब कहलाएगा ना, क्योंकि यहाँ पर वेरिएबल भी है, यहाँ वेरिएबल भी है, यहाँ कांस्टेंट नंबर भी है, कोफिशिएंट भी है, तब तो ये इक्वेशन बन गया। तो इक्वेशन बन गया तो ये क्या हो जाएगा, इसी को हम लोग कहते हैं कांस्टेंट polynomial. और हमेशा याद रखिए कांस्टेंट polynomial की जो डिग्री होती है वो ज़ीरो होती है, ठीक है। ज़ीरो कैसे हुई वो भी समझ में आ गया ना। खाली टू को आप कैसे लिख सकते हैं, टू इंटू एक्स का पावर ज़ीरो लिख सकते हैं ना। क्यों? क्योंकि एक्स पावर ज़ीरो का मतलब वन होता है। किसी भी चीज़ का पावर अगर ज़ीरो हो तो वो क्या हो जाता है, वन हो जाता है। चाहे वो फाइव का पावर भी अगर हम ज़ीरो लिखेंगे तो ये इक्वल टू वन होगा। अगर हंड्रेड का पावर भी अगर हम ज़ीरो कर देते हैं तो ये इक्वल टू वन होता है। मतलब किसी भी नंबर या किसी भी वेरिएबल या किसी भी कांस्टेंट नंबर का पावर अगर आप ज़ीरो कर देते हैं तो वो कट के ख़त्म होकर वन, वन आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, टू था तो टू को हमने क्या कर दिया, टू इंटू एक्स का पावर ज़ीरो कर दिया। टू इंटू एक्स का पावर ज़ीरो का मतलब क्या हुआ, टू इंटू एक्स का पावर ज़ीरो मतलब वन हो गया, तो टू वन टू वापस फिर से यही फॉर्म में आ गया, ठीक है। तो इसी को हम लोग कांस्टेंट polynomial कहते हैं। कांस्टेंट polynomial का मतलब जैसे इसका एग्जांपल खाली टू, खाली टू ये क्या कहलाएगा, कांस्टेंट polynomial. जैसे फाइव एक्स का पावर जीरो है, ये भी क्या कहलाएगा, कांस्टेंट polynomial. क्यों? क्योंकि एक्स का पावर जीरो वन होता है, फाइव इंटू वन कितना हो जाएगा, फाइव, मतलब कांस्टेंट नंबर आ जाएगा। समझ में आ रहा है ना कांस्टेंट polynomial किसको कहेंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये भी है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ये भी क्वेश्चन पूछता है कि जो कांस्टेंट polynomial होते हैं इसकी डिग्री कितनी होती है। तो आप हमेशा याद रखिएगा कांस्टेंट polynomial की डिग्री जो होती है वो ज़ीरो होती है। कितनी होगी, ज़ीरो। यहाँ हमने दिखाया भी है कि कांस्टेंट polynomial की डिग्री ज़ीरो कैसे हुई, क्लियर है ना। जैसे हमने अगर सिक्स लिखा है तो सिक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिक्स इंटू वन लिख सकते हैं, और सिक्स इंटू वन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक्स का पावर ज़ीरो लिख सकते हैं। तो ये बन गया एक इक्वेशन आपका polynomial बन गया। तो एक्स पावर जीरो, तो सिक्स इंटू एक्स पावर जीरो बराबर जीरो। तो यहाँ पर कांस्टेंट polynomial का वेरिएबल कितना हो गया, तो वेरिएबल किसको कहते हैं, डिग्री किसको कहते हैं, तो वेरिएबल के ऊपर जो डिग्री पावर होता है उसी को डिग्री कहते हैं। तो कांस्टेंट polynomial का डिग्री कितना हो गया, तो जीरो हो गया।
यहाँ तक बात समझ में आई ना? चलिए, तो कांस्टेंट polynomial हो गया। अब आता है जीरो polynomial. तो जीरो polynomial को की डिग्री को डिफाइन नहीं किया गया है, ठीक है। जीरो polynomial मतलब खाली जीरो को कहते हैं। खाली जीरो अगर दिया हुआ है तो ये क्या कहलाएगा? जीरो polynomial कहलाएगा। जीरो इक्वल टू भी तो जीरो हो सकता है, ठीक है। तो जीरो polynomial का मतलब क्या हुआ? जीरो को, जीरो को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं जीरो इंटू वन। क्यों? क्योंकि जीरो इंटू वन कीजिएगा तो भी आपका क्या आएगा? जीरो ही आएगा, ठीक है। अब हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, जीरो इंटू वन को हम लिख सकते हैं एक्स का पावर जीरो इक्वल टू जीरो लिख सकते हैं, ठीक है।
पोछा लगाइए
तो zero into x power zero equal to क्या हो गया? जीरो। तो ये क्या आ गया? polynomial नहीं बन गया। जब ये polynomial बन गया तो ये आपका क्या हो गया? जीरो polynomial हो गया, ठीक है। जीरो polynomial, तो जीरो polynomial की डिग्री डिफाइन नहीं हो सकती है। क्यों? क्योंकि आप जीरो polynomial की डिग्री आप नहीं लिख सकते हैं, नहीं मतलब कुछ बताया नहीं गया है, ठीक है, कि जीरो polynomial की डिग्री कितनी होगी। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो कांस्टेंट polynomial की डिग्री आपकी कितनी होगी? जीरो। लेकिन जीरो polynomial की डिग्री आपसे पूछा जाए तो ये नॉट डिफाइन होगा, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक कर लीजिएगा आप। चलिए समझ में आ गया। तो याद रखिएगा कांस्टेंट polynomial की डिग्री जीरो होगी और जीरो polynomial की डिग्री जो होगी वो नॉट डिफाइन होगा, ठीक। चलिए तो देखिए ये ये कॉन्सेप्ट वाला वीडियो था, कॉन्सेप्ट चल रहा था polynomial के पूरे कॉन्सेप्ट को डिटेल में हम बता रहे थे, इसलिए थोड़ा सा वीडियो ये लंबा हो गया है, आधे घंटे का वीडियो हो गया है। तो आप लोग जो ऑलरेडी जो पहले से पढ़ चुके हैं वो रिवीजन करने के लिए डबल स्पीड में वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। और जो लोग polynomial पहली बार पढ़ रहे हैं वो एकदम सिंगल स्पीड में एकदम आराम से इत्मीनान से बैठ करके इसके कॉन्सेप्ट को पहले समझिए, क्योंकि जब तक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक आप आगे इस क्वेश्चन को आप नहीं बना पाइएगा। और याद रखिएगा कि इस एग्जाम में इस चैप्टर से क्वेश्चन काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना, ये आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर है। चलिए तो जब ये हो गया, अब उसके बाद यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आपको दे रहा है, इसको आपको बताना है कि कैसे इसको सॉल्व किया जाए, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ polynomial कह रहा है, तो आपको एक polynomial दे दिया गया है जिसमें कह रहा है कि x बराबर कितना है, टू है। जब x बराबर टू है तो इस, इस polynomial का वैल्यू पूछ रहा है कि बताइए इस polynomial का वैल्यू कितना होगा। तो कुछ नहीं करना, ये बेसिक क्वेश्चन है। जो x का वैल्यू दिए उस वैल्यू को हम इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, पुट कर देंगे, मेरा जो आंसर आएगा वही इसका वैल्यू ऑफ polynomial होगा, ठीक है। तो किसी भी polynomial का वैल्यू अगर आपसे पूछा जाए तो कि x बराबर इतना या y बराबर इतने पर इस polynomial का वैल्यू कितना होगा, तो कुछ नहीं करना है, जो x का वैल्यू दिए है या जो y का वैल्यू दिए है उस वैल्यू को आप इस इक्वेशन में पुट कर दीजिए, आपका वैल्यू ऑफ polynomial आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए हमने किया एफ एक्स इक्वल टू कितना दिया था, x cube plus two x plus one, ठीक है। ये कौन सा polynomial है आप बताइए, ये क्यूबिक polynomial है, ठीक है। तो इस polynomial में हमको x का वैल्यू टू दिया हुआ था, x का वैल्यू टू पुट कर दीजिए, जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ टू पुट कर दीजिए। तो x क्यूब था तो टू का पावर थ्री हो गया, प्लस टू इंटू एक्स था तो टू इंटू टू हो गया, x से जगह हमने टू पुट कर दिया, अब प्लस वन हो गया, ठीक है। तो दो का क्यूब कितना हो जाएगा आठ, और टू इंटू टू कीजिएगा तो कितना आएगा फोर, और प्लस वन का वन हो गया। सबको जोड़ दीजिए, आठ चार आठ चार बारह और एक कितना होगा तेरह, मतलब आपका आंसर कितना आ गया तेरह आ गया। तो वैल्यू ऑफ polynomial कितना आ गया थर्टीन आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप निकाल लीजिएगा, polynomial दिया रहेगा, यहाँ x या y, अगर polynomial में वेरिएबल x है तो x का वैल्यू देगा, अगर वेरिएबल y है तो y का वैल्यू देगा, और जो वैल्यू देगा बस उसी वैल्यू को इस इक्वेशन में पुट कर देना है आपको, पुट करके इसको सॉल्व करके जोड़ के निकाल लेना है, ठीक है। अब आइए जीरो ऑफ polynomial, polynomial का जीरोज निकालना, तो इसको हम रहने देते हैं, ठीक है, इसको हम नेक्स्ट क्लास में समझाएंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है। जीरोज ऑफ polynomial को काफ़ी डिटेल में समझाना पड़ेगा कि जीरोज होते क्या हैं, जीरोज किसको कहते हैं, लीनियर polynomial के कितने जीरो होंगे, क्वाड्रेटिक polynomial के कितने जीरो होंगे, आप कैसे पहचानिएगा कि किस इक्वेशन के जीरोज कितने होंगे, बस खाली इक्वेशन को देख करके आपको कैसे पहचानिएगा, ठीक है, कि किस इक्वेशन के कितने जीरोज होंगे, फिर जीरोज को आपको निकालना कैसे, कैसे आप फाइंड कीजिएगा, ठीक है। तो ये अगला ये वाला जो क्लास है वो अगले वीडियो में अगले क्लास में आएगा, ठीक है। कोई दिक्कत तो ये वाला क्लास आपको पूरा अच्छे से समझ में आया, जो नहीं समझ में आया वो आप हमको कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। जो भी डाउट होगा आप कमेंट में पूछिए, हम आपको डिटेल में पूरा उसका एक्सप्लेनेशन देंगे, ठीक। चलिए, थैंक यू.